नमस्कार साथियों, तो आज है सेकेंड सितंबर 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर की बढ़िया company Dixon technology India limited की शेयर्स के बारे में। तो बहुत सारे कमेंट आया कि सर क्या हुआ अचानक से शेयर में आज की डेट पे इतना बढ़िया कंपनी चार परसेंट की गिरावट हो गया, तो मतलब इसके पीछे क्या कारण है, आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहली बात देखिए, लास्ट डे शेयर अपना एक तो ऑल टाइम हाई टच किया था तेरह हज़ार छः सौ उनतालीस पॉइंट से, वहाँ से आप देख सकते हो शेयर आज क्लोजिंग दिया तकरीबन हज़ार पॉइंट नीचे। मतलब उस दिन भी हमने देखा कि हाई टच किया, उसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ मूवमेंट हुआ था, साढ़े तीन बजे पे क्लोजिंग दिया था तेरह हज़ार के नीचे आके, और आज की डेट में तकरीबन कितना पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ पॉइंट नीचे आके क्लोजिंग था। तो इसके पीछे एक्चुअल जो रीज़न है कंपनी, मतलब क्या मतलब इसका, अच्छा इसका मतलब ये है कि कंपनी एक्चुअली फाइनेंशियल ईयर 25 में कैसा व्यापार हो सकता है उसके ऊपर एक फोरकास्ट किया, या बोल सकते हो कि प्रोजेक्शन, एक एस्टिमेट बताया मार्केट को, और ये सुनने और जानने के बाद ही शेयर के अंदर गिरावट हुआ। जैसे कि आप, आप देख सकते हो न्यूज़ के headline, Dixon Tech stock slip four percent on sluggish financial year twenty fifth growth projection. तो कंपनी के द्वारा क्या मेंशन किया ये देख लेते हैं कि ऐसा क्या बोल दिया कि चार परसेंट की सीधा गिरावट ही हो गया। ये है statement. Shares of Dixon Technology fell around 4% after the company said that growth for financial year 25 will be slow due to its current ramp-up phase. Okay. The company indicated that the expected slowdown in growth is a result of ongoing adjustment and expansion. ठीक है, तो इस पर्पस हमने देखा कि आज की डेट में शेयर में गिरावट हुआ। अच्छा, स-, अ, कंपनी की तरफ से एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्शन दिया कि कंपनी की जो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फिफ्थ में टोटल रेवेन्यू का टारगेट है साढ़े तीन हज़ार करोड़ के आसपास और प्लान टू रीच अड़तालीस हज़ार करोड़ के आसपास नेक्स्ट सिक्स ईयर्स के अंदर, मतलब वही छः साल के अंदर। ठीक है, तो अच्छा खासा यहाँ पे एक्सपेंड होगा। अच्छा, उसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट अपडेट आया, मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा। एक्चुअली, अ, एक ब्रोकरेज ने इसको वो टारगेट दिया। एक मिनट रुक जाइए, मैं आपको थोड़ा सा ढूंढ के बताता हूँ क्योंकि बीच में खो जाते हैं। ठीक है, बहुत सारे यहाँ पे न्यूज़ है। तो एक्चुअली किधर गया टारगेट, उम, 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 अच्छा यहाँ पे बहुत सारे लेवल्स वगैरह मेंशन किया। अ, कंपनी की लास्ट क्वार्टर की जो परफॉर्मेंस है उसको भी, अच्छा ये मिल गया, ये देखिए ये है ब्रोकरेज, ये हो गया टारगेट। एक्चुअली बीच में ना डु-, अ, यहाँ पे गुम हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे एक्चुअली होल्ड करने का रेटिंग दिया, यहाँ पे आप देख सकते हो होल्ड करने का रेटिंग दिया, बारह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये का टारगेट दिया। मतलब आज की डेट में शेयर जहाँ पे क्लोजिंग दिया उससे तकरीबन वही डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट नीचे। ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी शेयर है। देखिए लास्ट छः महीने की बात करें या एक साल की बात करें बहुत अच्छा रिटर्न दिया, बट हाँ बड़े कंपनी होने के साथ साथ इसका वैल्यूएशन भी थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। अब देखिए ये कंपनी ये डिजर्व भी करता है। आप पूछेंगे कैसे, क्योंकि देखिए आज की डेट में भारत के अंदर आपको सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी तो बहुत ज़्यादा बहुत सारा कंपनी दिख जाएगा, बट हार्डवेयर टेक्नोलॉजी के ऊपर आपको ऐसे ही गिने चुने कंपनी दिखेगा, और जिसके चलते डिक्सॉन टेक्नोलॉजी, एम्बर एंटरप्राइज, इसको बहुत फायदा मिल रहा है एक्चुअल अगर देखा जाए। ठीक है, तो मेरे हिसाब से जितना हो सके चार पाँच परसेंट, छः परसेंट, दस परसेंट जितना हो सके बाई एंड पे बाई करे।
बट हाँ शॉर्ट टर्म बेसिस पे नहीं, क्योंकि शॉर्ट टर्म में देखिए ऐसा कुछ भी हो सकता है, कभी कभी खराब न्यूज़ आ गया, गिरावट हो गया, अच्छी न्यूज़ आ गया, तेज़ हो गया, बट अल्टीमेटली अगर आपके अंदर पेशेंस है डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छा खासा गेनिंग मिल जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखिए बहुत सारा कमेंट इसके ऊपर भी आया था कि sir Ola electric mobility limited, तो मैं आपको क्या कहा था याद है ना, आज से कि, कितना दिन पुराने, मैं आपको एक बार दिखाता हूँ कब लिस्ट हुआ था। अच्छा, अगस्त की सेकेंड वीक पे, ठीक है, एकदम नेक्स्ट डे में आपको याद होगा क्या कहा था कि देखिए कंपनी की फंडामेंटल, कंपनी की बैलेंस शीट जाने बगैर या देखे बगैर अगर आप इन्वेस्ट करते हो सिर्फ और सिर्फ मूवमेंट की वजह से, तो देखिए एकदम बेवकूफ़ हो। मैं बार बार आपको कहता हूँ कि देखिए बैलेंस शीट में हमेशा प्रॉफिट होना चाहिए, चाहे वो कितने पॉपुलर कंपनी क्यों ना हो, ओला हो, पेटीएम, आप समझ सकते हो कि कितना लॉस मेकिंग कंपनी है, तो इसमें तो एक ह्यूज प्रॉफिट बुकिंग होना चाहिए था। यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर आप यहाँ पे डेढ़ सौ क्रॉस करके I think कि डेढ़ सौ के ऊपर हाई है। हाँ ये देखिए एक सौ सत्तावन की हाई है और आज की डेट पे, ठीक है, अगर आप कैलकुलेट करेंगे नॉर्मली 21% और अगर हम हाई से कैलकुलेट करें 25-30% नीचे आ चुका है। तो ये बात मैं आपको इसके पहले भी अलर्ट किया था। अब सवाल उठता है कि देखिए क्यों गिरावट हो रही है, देखिए गिरावट के पीछे ऐसा कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं है, गिरावट के पीछे सिर्फ एक ही रीज़न है, नॉर्मल प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। मतलब जो बड़े इन्वेस्टर्स आईपीओ में जिनका अलॉटमेंट मिला था या इस लेवल पे पुश किया था शेयर को बहुत ज़्यादा, यहाँ पे आप देख सकते हो नाइन्टी हंड्रेड रुपीज़ का आसपास, तो वो लोग भाई निकल रहे हैं, अपने अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, निकल रहे हैं। अब यहाँ पे ना एक्चुअली फंस जाता है बेचारे रिटेल इन्वेस्टर्स, जिस वजह से आपको मैं बार बार कहता हूँ कि कंपनी कितने भी पॉपुलर कंपनी है, कितने भी दमदार, वो अलग बात है, बट कंपनी को सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि कंपनी को प्रॉफिटेबल होना चाहिए, बैलेंस शीट में एक अच्छा ग्रोथ होना चाहिए। इवन इस बार भी हमने देखा कंपनी की क्वार्टर वन की परफॉर्मेंस भी कोई खास नहीं था, ईयर ऑन ईयर बेस पे देखिए लॉस के अंदर काफ़ी ब्रॉड हो चुका, लॉस जो है काफ़ी बढ़ चुका है, दो सौ सड़सठ करोड़ लास्ट ईयर पे था, इस बार साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास पहुंच चुका है। तो कहने के थोड़ा चिंताजनक बात है। बाकी देखिए जिनके पास भी शेयर है हिसाब से इमीडिएटली लॉस में सेल करने की जरूरत नहीं है, और जिन लोगों ने अभी भी बाई करने का प्लान करा, मैं बोलूँगा पहले वेट कर जाइए, कंपनी को प्रॉफिटेबल बनने दीजिए जोमैटो की तरह, उसके बाद आराम से जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन फ्री होकर इन्वेस्ट करें, है ना। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे NHPC लिमिटेड। आज की शेयर, आज आ, मतलब शेयर के अंदर एक अच्छा गैप ओपनिंग हमें देखने को मिला, जो कि एक्सपेक्टेड था भी, बिकॉज कंपनी को नवरत्न की अभी टैग मिल गया, जिसके चलते आज ना केवल देखिए NHPC, SGBN, RailTel, ये तीनों ही शेयर के अंदर एक अच्छा खासा गैप ओपनिंग देखने को मिला। अच्छा, सबसे पहली बात देखिए, आज एक्चुअली बाजार क्लोज हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो तकरीबन पाँच बज के तिरपन मिनट पे एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आया। क्या है अपडेट, मैं आपको एक बार ओपन करके दिखाता हूँ। मैं एक्चुअली पहले कुछ टाइम पहले पढ़ रहा था, ठीक है, तो मेरे पास पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। तो एक्चुअली कुछ मीटिंग वगैरह होगा, यहाँ पे आप देख लीजिए थोड़ा सा, किधर गया। It is to inform that NHPC Limited will hold in person interaction with analyst investors at अश्वमेध इलेरा कैपिटल डायलॉग 2024 ऑन फिफ्थ सितंबर 2024 को थर्सडे। तो मतलब ये थर्सडे आज तो हो गया मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, दो तीन दिन बाद दोस्तों ये आपको देखने को मिलेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है, ठीक है। तो देखिए इसका आउटकम जैसे आ जाएगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। बाकी देखिए आज के डेट में क्योंकि शेयर में काफ़ी गैप ओपनिंग था तो बहुत दिनों बाद वॉल्यूम भी काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिला। मतलब पहले जैसा पुराने NHPC जैसा पाँच करोड़ साथ, because देखिए बीच में तो काफ़ी गिरावट भी चल रहा था और डिलीवरेबल परसेंटेज भी एक डिसेंट टाइप का था, ना बहुत कम ना कोई बहुत ज़्यादा, एक एवरेज टाइप का, ठीक है, twenty four point three four percent के आसपास। बाकी देखिए फिर से वही देखिए घूम फिर के बात आ जाता है कि यहाँ पे आप जो कोई भी हो पेशेंस तो आपको रखना पड़ेगा, है ना। यहाँ पे हो सकता है शेयर लास्ट छः महीने से कोई खास रिटर्न, खास नहीं, रिटर्न ही नहीं दिया, सीधी सी बात है। इस साल में 2024 में शेयर शुरू में थोड़ा बहुत चला था, उसके बाद रिटर्न नहीं दिया, बट लास्ट एक साल में एक ठीक ठाक रिटर्न दिया नाइन्टी परसेंट के आसपास। तो अभी क्या करना चाहिए, तो देखिए सबसे पहली बात जिनके पास हाई लेवल पे शेयर है सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर्स हमने देखा था एक सौ पाँच, एक सौ दस अलग अलग लेवल पे बाई किया था। यहाँ पे थोड़ा वेट कीजिए, एटलीस्ट लॉस में सेल मत करना। दूसरा अगर आपको बाई करना है सबसे पहली बात देखिए लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से जाइए और सौ का आंकड़ा जैसे क्रॉस करेगा, because आज भी हमने देखा था भले ही सौ की एकदम बॉर्डर लाइन पे, देखिए सौ पे एग्जैक्ट सौ पे ओपन हुआ था, सौ के ऊपर भी गया था, एक सौ रुपये पचास पैसे पे रेजिस्टेंस मिला, रिजेक्ट हुआ, शेयर थोड़ा नीचे आके क्लोजिंग दिया, ठीक है। तो सौ का लेवल जैसे ब्रेक करके शेयर ऊपर पहुंचेगा तब इसमें आप चाहे तो पोजीशन के लिए बैठ सकते हो, ठीक है। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे IDFC first bank limited के अंदर। पर उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। एक और छोटू सा रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से, आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा ना, जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन, पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट, एफ एस डेज का डेटा कवर करते हैं, उसको मिस मत करना। वही दस चालीस के भीतर ही आपको मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर। Okay, IDFC first bank limited के शेयर बहुत दिनों बाद अभी धीरे धीरे ना इसमें एक बुलिश पैटर्न बन चुका है। अगर आप देखेंगे लास्ट पाँच दिन पे यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर धीमे धीमे करके ऊपर मूव कर रहा है। जैसे कि आज भी सेवेंटी फाइव का जो क्रूशियल लेवल था उसके जस्ट एकदम बॉर्डर लाइन पे क्लोजिंग दिया। तो इसके पीछे मेन रीजन कंपनी की सीईओ कम मैनेजिंग डायरेक्टर उनकी तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि कंपनी की ग्रोथ कैसा हो सकता है नेक्स्ट कुछ सालों के अंदर। जैसे कि अब आप देख सकते हो न्यूज़ की headline, IDFC first bank plan to grow deposit by twenty five percent CAGR until financial year twenty seven. तो मतलब अभी चल रहा है पच्चीस, नेक्स्ट ढाई साल का यहाँ पे रोड मैप कंपनी की managing director cum chief executive officer यानी सीईओ की तरफ से मेंशन किया। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट कैगर वाइज कंपनी की जो डिपॉजिट ग्रो हो सकता है। उसके साथ साथ ये भी मेंशन किया कि दस परसेंट के अकॉर्डिंग कंपनी का जो ब्रांचेस एनुअली वो बढ़ाया जाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ कंपनी, अच्छा डिपॉजिट तो हो गया पच्चीस परसेंट के अकॉर्डिंग। तो ये सारे हमने देखा कि कंपनी की और भी बहुत सारे व्यापारिक मुद्दों पे यहाँ पे बातचीत किया, बट ये मेन है कि क्या कुछ हो सकता है नेक्स्ट दो ढाई साल के अंदर। तो जिस वजह से हमने देखा शेयर में एक अच्छा खासा मूवमेंट भी देखने को मिला और I think कि कल भी इसका इंपैक्ट आपको काफ़ी पॉजिटिवली दिखाई दे सकता है। अब देखिए लास्ट एक साल पे तो कोई खास रिटर्न नहीं दिया, बल्कि काफ़ी गिरावट भी हो चुका है। लास्ट एक साल पहले ही शेयर एक्चुअली अपना ऑल टाइम हाई टच किया था सौ पे, ठीक है। उसके बाद कभी गिरावट हुआ, कभी करेक्शन हुआ, मतलब थोड़ा सा रिकवरी हुआ, फिर से करेक्शन हुआ, ऐसे करते करते शेयर आज के ना कि अपने बहुत नीचे पहुंच चुका है। मतलब पच्चीस परसेंट गिर जाना अपना ऑल टाइम हाई से तो बहुत बड़ी बात है। बड़े बैंक है, अच्छी बैंक है। अब देखिए लास्ट क्वार्टर एक्चुअली कंपनी को काफ़ी ख़राब भी था। अब देखिए हर एक क्वार्टर तो सेम नहीं होता ना, कभी कभी हो जाता है ख़राब, अच्छा बुरा हो जाता है, चलता रहता है, ठीक है। बाकी अच्छी बैंक है और अगर आपको इन्वेस्ट करना है सेम चीज़ कि देखिए शॉर्ट टर्म बेसिस पे कभी भी इन्वेस्ट मत करना, छः महीने एक महीने, जो अक्सर मैं आपको कहता हूँ हर एक वीडियो में, लॉन्ग टर्म की टारगेट है, डेफिनेटली चाहिए, ठीक है। ओके, और अच्छा आज की रेट में कारोबार बहुत अच्छा था, जैसे कि आप देख सकते हो तीन करोड़ बिरासी लाख के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिला thirty eight point nine one percent के आसपास। ओके नेक्स्ट दोस्तों आखिरी शेयर suzlon एनर्जी, इसके ऊपर भी बहुत सारा कमेंट आया कि सर क्या करे suzlon के अंदर लास्ट तीन चार दिन तो ये भी थोड़ा सा दिल दुखा रहा है, मतलब शेयर अपना हाई टच किया कितने एट्टी फोर रुपीज़ पे, कब टच किया लगभग इसी लेवल के आसपास, वही अगस्त पे, ठीक है। उसके बाद से शेयर में या तो कंसोलिडेशन आज की डेट पे तो जो अगस्त की सेकेंड हाफ में लो टच किया था सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स के आसपास, उस आंकड़े को भी ब्रेक कर लिया और सेवेंटी फाइव के थोड़ा नीचे आ चुका है, ठीक है। क्या रीज़न हो सकता है? तो देखिए सिंपल सी बात है कि कोई शेयर हमेशा चलेगा नहीं, एक ये एकदम आपके दिमाग में रख दीजिए, ठीक है। कोई शेयर कोई सेक्टर हमेशा हर साल चलेगा नहीं, लोगों की गलत एक्सपेक्टेशन उनको फंसाता है सीधी सी भाषा में, ठीक है। तो अभी देखिए शेयर इतना अच्छा रिटर्न दिया है, खास करके अगर आप देखेंगे ये देखिए शॉर्ट पीरियड में शेयर चल रहा था पचास के आसपास, शेयर सीधा पहुंच गया अस्सी पचासी के आसपास, तो अब इसलिए बात है कि प्रॉफिट बुकिंग होगा और ये होना भी चाहिए, क्योंकि हर एक पार्ट अगर कोई शेयर मतलब क्रॉस नहीं कर रहा है तो मतलब उसमें कोई गड़बड़ है। शेयर में अगर तेज़ी हो रहा है, तेज़ी के बाद करेक्शन हो रहा है, फिर कंसोलिडेशन हो रहा है, तो चलो ठीक है, नॉर्मल शेयर है। बट अगर ऐसा ना हो के अगर आपने देखा कि कोई शेयर जा रहा है जा रहा है जा रहा है जा रहा है, तो उस केस में थोड़ा सा अलर्ट हो जाना चाहिए कि भाई कुछ तो गड़बड़ चल रहा है, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ पे करेक्शन हो रहा है, अच्छी बात है, होने दीजिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी देखिए यहाँ पे एक, कुछ एनालिस्ट ने इसके ऊपर थोड़ा सा कवरेज दिया है कि क्या कुछ करना चाहिए शेयर की हाई वगैरह कंपनी की परफॉर्मेंस के ऊपर बेस करके। तो देखिए मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि क्या टारगेट वगैरह दिया है। अच्छा नीचे की तरफ इसके बाद आ, मतलब इसके पहले हमने देखा था पचास के आसपास रेजिस्टेंस था, तो एक बार क्योंकि रेजिस्टेंस ब्रेक कर लिया, शेयर अभी पहुंच चुका है उसके ऊपर, मतलब एक बहुत अच्छा बेस बना चुका है। और साथ ही साथ यहाँ पे ये भी मेंशन किया कि ऊपर की तरफ अगर ये जो रेजिस्टेंस है एट्टी एट्टी फोर के आसपास टच कर रहा है, इसको अगर सक्सेसफुली ब्रेक किया तो सौ के आसपास पहुंच सकता है, और अगर सौ का लेवल ब्रेक कर ले तो बहुत जल्दी एक सौ पंद्रह भी जा सकते हैं, ठीक है। लॉन्ग टर्म बेस पे अच्छी कंपनी अच्छा काम कर रहा है, जा सकते हो, बट वही पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए, ठीक है। बाकी दोस्तों कोई डाउट्स है कमेंट करके पूछिए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।